प्रादेशिक और वन्यप्राणी वन्मंडल हमीरपुर के करमचारियों तथा वाइल्ड लाइफ क्राइम क्राइम कंट्रोल ब्यूरो के मुखिर ने तेंद्ध के खाल के अवैद कबजे के बारे में खूफिया सूचन प्राप्त होने पर विभाग ने तुरंत कारवाई की इस दौरान दो व्यक्तियों को रंगी हाथों पकड़ा गया जिसे मौके पर एक प्लासिक बैग में अंदर रखा गया था दोनों आरोपियों को जब तेंदु की खाल के साथ पुलिस हिरासत में लिया गया है आगे की कारवाई S.H.O. हमीरपुर को सौंप दी गई है इन से जो Special Intelligence मिले हुए थे की कि कोई किसी के पास की Illegal Leopard Skin है तो वो इनके पास पड़े हुए और वो किसी को बेशने जारे करके हैं तो उसी का information को हमने collect करके इनका Special Informer के ठूट हमने एक Joint Operation किये हुए थे जो हमारा Territorial Division और Wildlife Division का सब फिलस्ताप मिलके कि वो कुछ दिन से मझा प्लानिंग कर रहे थे कि इन दोनों को जो बंडें इनको कैसा पकरना है और वो भी मझा उस लेपड स्किन के साथ कैसा पकरना है करके तो ओन जो 14 टारिक को जो हम सारे चार बजे न तो इन दोनों को मतलब जो इंफोर्मर ने आइडेंटिफाई करने के बाद दो पंडे को पकड़ लिया गया हुआ है और इनका जो लेपड एक लेपड स्किन जो मिला हुआ इसको भी सीज कर दिया हुआ है और डोनों का स्टेट और कल वोलों को कोर्ट में प्रेड्यूस करने के बाद ये दोनों बंडे तीन दिन का और रिमान ले लिया हुआ है तो वो दोनों को वाइलाइट प्रोटेक्शन एक जो 1972 है इसमें जो लेपड जो है सेडिल वान एनिमेल बोलते हैं तो इनके तहर मदलब इनका फडर और उसको जोगी होगा उस अजार बार में देखेंगे हैं देवे हैं मासर वब टेवी के लिए हमेर पर से सुरेंदर ठाकुर की रिपोर्ट